एक आसान सा क्वेश्चन किया था कैश बजट का, और वैसे क्वेश्चन है मालूम है, क्या कर पाओगे, तीन ही महीने का तो पक्का पक्का करोगे। तो क्वेश्चन नंबर 90 से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 90, सिर्फ लैंग्वेज अगर समझ लिए तो टेंशन खत्म। चलो हमको क्या बनाना है, हमको बनाना है कैश बजट। कब का? First three month calendar year 2021, मतलब कैलेंडर ईयर मतलब कब से स्टार्ट होगा, जैन फेब मार्च, और इन्फॉर्मेशन भी दे रखा है जनवरी फरवरी। सेल्स दिया है 600, क्या जीरो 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 में विश्वास रखते हो तो 6 लाख, तो फेब में भी 6 लाख ही है ना भाई, हाँ 6 लाख, और मार्च में भी 6 लाख, 4 लाख। अब सेल्स का अच्छे से पढ़ना क्या लिखा हो, यही खेल है यहाँ। The trader sells directly to public, बोले डायरेक्टली भाई साहब ये पब्लिक को बेचता है लेकिन कैश में बेचता है, होलसेल का बिजनेस रहा होगा और पब्लिक आती है तो कैश में, और दूसरे लोग आते होंगे तो उनको उधार, और अदर एंटिटीज को कैसे देते हैं, credit. Credit sales are expected to be 4 times the value of direct sales, मतलब क्रेडिट सेल्स कैश सेल्स से कितने गुना ज़्यादा, 4 गुना ज़्यादा। तो कैश सेल्स और क्रेडिट सेल्स निकाल सकते हो क्या? निकाल लेंगे, बाद में सोचा जाएगा, चलो देखते हैं। और उन्हें उसको क्या उम्मीद है कि 15% customer to pay in the month in which credit sales, जो क्रेडिट सेल्स होता है ना 15% तो उसी मंथ में मिल जाता है, और 25% कब मिलता है, नेक्स्ट मंथ, और 58% नेक्स्ट के नेक्स्ट। मतलब सर जनवरी में कब कब का पैसा आएगा, कुछ जनवरी का आएगा पर दिसंबर और नवंबर का सेल्स ही नहीं दिया। चलो देखते हैं, नीचे मतलब इधर दिया होगा मेरे तो, हाँ नवंबर और दिसंबर का दिया है, ठीक है। परचेस के विषय में, परचेस का बता दोगे मजा आ जाएगा। Purchase of goods are made in the month prior to sales and it amount to 90% of sales. Purchase कब किया जाता है? जिस दिन मंथ में सेल्स हो रहा है उससे एक महीने, कितना परसेंट? 90%। भाई तभी तो 10% प्रॉफिट पे बेच रहे होंगे। पेमेंट कब हो रहा है? और ये सबकी सब किस बेस पे? Credit. Payment of this occur in the month after, जिस मंथ परचेस कर रहे हैं उसके
सेल हो रही है।
जिस मंथ सेल्स हो रही है ठीक है भाई, जैसे बोलो। और कोई इन्वेंट्री नहीं है, ठीक है सर। इसका क्या यूज होगा, आगे होगा। कैश बैलेंस कितना रखना है आपको? पचास हजार। कितना रखना नहीं है ऐसा नहीं बोला। एक जनवरी को है पचास opening. Actual sales last two month का दिया हुआ है, you are required to monthly cash budget three month का एग्जाम में आया था कब? दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में, पाँच नंबर। हम्म। आओ हिम्मत दिखाएँ। कितने कॉलम आएँगे भाई? चार है ना। कैश बजट कौन कौन सा मंथ? जैन, फेब, मार्च। सबसे पहले क्या आएगा? ओपनिंग पचास, ठीक है। प्लस क्या आएगा? रिसिप्ट। दो ही चीज है इसमें, एक सेल्स और एक परचेस। क्या सेल्स ये लिख दूं क्या? हाँ हाँ सॉरी, रिसिप्ट कैश सेल्स। अब यार ये बता दो कैश सेल्स के, आराम से पढ़ते। छः सौ, छः सौ, आठ सौ का है टोटल सेल्स। इसमें कैश भी है, इसमें क्रेडिट भी है। अब यहां शब्द लिखा है कि भाई कहाँ गए, कहाँ गए, कहाँ गए, credit sales, credit sales are expected to be four times, मतलब कैश सेल्स, जितना कैश सेल्स होगा उससे चार गुना ज्यादा। मतलब सर सीधी बात है, four is to one. Partnership पढ़ा है ना? हाँ सर, फोर, फोर मतलब कौन सा सेल्स? क्रेडिट, और ये कौन सा? कैश। तो कैश बोलो छह सौ इंटू वन बाई फाइव, एक सौ बीस या ट्वेंटी परसेंट करके कर लो, वन बाई फाइव समझ में आ गया ना? बस सर हमको दिखाना है क्या? दिखाना क्या, यहाँ वन बाई फाइव लिख देते।
तो बोलो कितना? एक लाख बीस हजार। मैं छः सौ लाख गलती से बोल रहा था, ठीक है। एक लाख बीस हजार आगे, एक लाख बीस हजार और एक लाख साठ हजार। कलेक्शन फ्रॉम डेट और वर्किंग नोट तो बनाना ही पड़ेगा। वर्किंग नंबर वन, कितने मंथ का कॉलम खींचे? अच्छा, आप जवाब नहीं दे रहे। पाँच, बस सवालों के जवाब नहीं। चार और एक। कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स, ठीक है। कौन से मंथ से स्टार्ट करूँ? नवंबर, मार्च। सबसे पहला काम है क्रेडिट सेल्स तो लिख लेते हैं, हाँ, फिर उसके बाद सोचेंगे। क्रेडिट सेल्स कितना बोले थे? फोर फिफ्थ, ओके। पाँच लाख बारह हजार, कितना? सात लाख चार हजार, चार लाख, चार लाख, छः लाख। अच्छा, क्या बोल रहा है? कितना percent? Same month, same month पंद्रह ऐसा लिखा है। इधर इसी का पंद्रह परसेंट मार लेते बस, तो कैलकुलेट बहत्तर हजार, फिर बहत्तर हजार, कितना? अच्छा, नाइन्टी सिक्स। और नेक्स्ट मंथ कितना?
पच्चीस परसेंट मतलब किसका आएगा? यहाँ से स्टार्ट करें। One lakh seventy six thousand, one lakh twenty thousand, one lakh twenty. और सेकेंड मंथ फिफ्टी एट परसेंट। सबको जोड़ो, बैड डेट्स होगा, हमें क्या लेना देना, हम तो काम कर। बैड डेट्स कैश इसमें आएगा कि नहीं आएगा? नहीं आएगा कैश बजट में, जितना कलेक्शन हो रहा है वो लिख। किसका लोगे? किसका कितना? Two nine six nine six, four zero eight three two zero two seven. बस टोटल मार लेते हैं। टोटल कौन सा वाला मारोगे पता है आपको। मैं क्या करता था, मैं इसको भी ऐड कर लेता था, तो अलग ही रख देता हूँ। फोर नाइन, गलत बात, four nine double four double zero, कौन सा? हे भगवान, सिक्स जीरो, हाँ, three two zero five double four nine. हो गया। चलो आओ इसको कॉपी कर एक बार फ्री, थोड़ी सी मेहनत। Nine six zero six double zero three, बस इतना ही है। तो ये आ गया total of A seven one three one four nine six zero. और एक बात बताऊँ, पिछले बैच के बच्चे ये भी ऐड कर ले, आपकी, आप तो समझ रहे हो, लास्ट बैच की बात। <laughs> अब पचास हजार उड़ा दिए थे क्या?
अभी क्या करें, पेमेंट, पेमेंट में तो सिर्फ क्रेडिटर्स का है, पेमेंट टू क्रेडिटर्स। और क्या इसके लिए वर्किंग नोट की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़नी चाहिए? देखो, अच्छा टोटल सेल्स लेना है ना, हम क्रेडिट सेल्स कैसे, तो ये है भाई, आ, ये इसका कितना परसेंट परचेस है? नब्बे। कौन से मंथ में? पिछले। तो छः सौ का नब्बे परसेंट कितना था? और पेमेंट हो रहा है इसी मंथ में पाँच सौ चालीस। सीधी सी बात मैं बोल रहा हूँ, छः सौ का नब्बे परसेंट ले लीजिए, छः सौ का नब्बे परसेंट ले लीजिए और आठ सौ का नब्बे परसेंट, बात खत्म। सर ये टाइम पास किया उसने, पहले बोलता पीछे जाओ फिर बोलता आगे बढ़ो। चलो बताओगे पाँच लाख चालीस हज़ार, पाँच लाख चालीस हज़ार और सात लाख। अब इसका दिल कर रहा है तो टोटल करो, नहीं कर रहा है तो मैं तो यहाँ बी लिख दी, क्या टोटल करो। अब आ जाएगा यहाँ closing bill one seven four nine six zero, one seven four nine zero, eight nine five eight five two eight zero, three double five two, three double five two, one double zero nine six eight zero, two eight nine six eight. बस पिछले क्वेश्चन से ज़्यादा आसान क्वेश्चन, बस ये, अ, कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स में थोड़ा सा टेक्निकल बात।
क्वेश्चन नंबर 92 क्या आ, करवाऊँगा तो मैं आपसे, बहुत हो गया, मैंने अपना टाइम पास कर लिया। ये वाला करते हैं क्वेश्चन नंबर 92। आ, ये आईसीएआई का क्वेश्चन है। मैं, मैं, मैं पढ़ देता हूँ, ठीक है, एक बार फिर सोचते क्या <clears throat> कौन सा क्वेश्चन है ये मैं अभी बता दूँगा 2 मिनट में, एक बार रीड करते हैं, आंसर भी मेरे पास होगा पक्का। एक बार मैं रीड करते सुनो, करना तो आपको पड़ेगा, बस जहाँ दिक्कत हो पढ़ते वक्त मुझसे पूछ लेना। 1 जनवरी को बैलेंस दिया 72,500, कोई दिक्कत है क्या इसमें? 1 जनवरी से स्टार्ट कर रहा होगा मुझे ऐसा लगा। बनाना है cash budget. 50% of total sales are cash sales, thank God, एक लाइन तो हम लिख ही सकते हैं। और assets are to be acquired, asset खरीदोगे तो पैसा जाएगा, कौन से मंथ में पैसा जाने वाला? फेब में जाने वाला और अप्रैल में जाने। तो इसलिए हमको फेब में पेमेंट करना है 8,000। Provision should be made for the payment, मतलब पेमेंट करने के बाद बता रहा। और 25,000 कहाँ पेमेंट करना पड़ेगा हमको? अप्रैल में। दो चीजें तो क्लियर। और एप्लीकेशन बैंक के लिए हमने कहा कि बैंक लोन चाहिए, और हमें उम्मीद है कि ये जो 30,000 रुपये है ये मई में मिल जाएगा, ये भी एक पैसा आने वाला है, ठीक, जिस मंथ का उस मंथ में। इसके अलावा हमको डिविडेंड भी देना पड़ेगा, 35,000 कब देना पड़ेगा? जून में, ठीक है, दिक्कत नहीं। डेटर्स, ये, ये डेटर्स ही परेशान करेगा। Debtors are allowed 1 month credit, मतलब जो क्रेडिट सेल्स है वो मतलब पेमेंट एक महीने बाद मिले, ठीक है, बस इतना ही था। वाह कितना प्यारा है, फिर तो हो गया काम। क्रेडिटर्स फॉर, इस मतलब वर्किंग नोट बिना बनाए भी काम चल जाएगा आपका, तो देखा जाए तो। Creditors for material purchase and overhead grant for 1 month credit, creditor for material overhead समझते हो ना आप, है ना, पता लगे। तो मटेरियल जो परचेस करेंगे वो एक महीने बाद पेमेंट होगा, और इसी तरह से किसका, ओवरहेड्स का भी, ठीक है। सेल्स कमीशन कितना है, 3% on sales is paid to the salesman each month. मतलब यार सीधी सी बात है, जिस मंथ का सेल्स उस मंथ का कमीशन 3%। मंथ दिया है मतलब सर वो जून तक मांग रहा होगा, हो सकता है। और सेल्स दिया हुआ है और मटेरियल परचेस है, सैलरी है, प्रोडक्शन ओवरहेड और ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड है, बस इतना ही है। क्या तो क्या लग रहा होगा, कहाँ तक का कैश बजट है ये तो बताया नहीं।
जनवरी से ही बनाना पड़ेगा हमको। पर प्रॉब्लम है कि जनवरी में कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स का कैसे करेंगे?
जनवरी।
नहीं लेंगे यार, जब नहीं दिया पर स्टार्ट तो जनवरी से करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ओपनिंग बैलेंस जनवरी, तो जनवरी से जून तक बनाए। हम्म। क्या लगता है कितना टाइम लगेगा? क्या? अच्छा छः घंटे का पेपर होता है ऐसा बोल रहे हैं। बोलो जल्दी से बोलो, टाइम लिमिट मैं यहाँ सेट कर रहा हूँ। दस, दस नंबर का क्वेश्चन है ये, अठारह मिनट का टाइम। हाँ तो बात तो सही बोल रहे हो। मान लो पढ़-, पढ़ने में तीन मिनट लग गए, चलो दो, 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 दो मिनट, दो मिनट, ठीक है सर। चाहो तो बट अब तो पर हेड वेजेस एंड सैलरी का कुछ चक्कर है क्या? वो तो उसी मंथ में जा रहा है। सेल्स कमीशन को याद रखना। अब इतना सब कुछ बताया और इसके बावजूद भी कहो सर आंसर मैच नहीं हो रहा, मजा नहीं आएगा। देखो हाँ, one five one two nine two. पहली बात, जनवरी का क्लोजिंग बैलेंस आ रहा है nine six three four zero, Feb का आ रहा है one two one double three zero.
क्लोजिंग बैलेंस की बात करूँ तो जनवरी का आ रहा है nine six three four zero, ये आ रहा है one two one double three zero, ये है one double five six five zero, one five one two nine two, two zero five seven six seven, last है one nine one nine four, one nine four है लास्ट का कि वन नाइन फाइव है? हाँ, one nine four one zero six, check कर लो एक बार। ये है फाइनल आंसर, क्लोजिंग बैलेंस। आओ क्वेश्चन बनाए ज़्यादा अच्छा। इनडायरेक्टली क्या बोलना चाहते हैं मैं? Question number ninety, question number ninety one, question number ninety. तो दिक्कत है practice max. Question number ninety one, अ, बेहतरीन क्वेश्चन है, मेरा फेवरेट क्वेश्चन है कैश बजट का, मतलब कुछ ना कुछ तो बात होगी। एग्जाम में आया था नवंबर दो हज़ार उन्नीस में, दस नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। पढ़ते एक बार, सोचते क्या होगा। तो भाई आपको बनाना है कैश फ्लो फोरकास्ट, मतलब कैश बजट, सिर्फ और सिर्फ कितने महीने का बनाना? तीन महीने। कब से कब तक? जनवरी से मार्च। सेल्स दिसंबर और जन-, दिसंबर का दिया है, मतलब खेल होगा, आप भी जानते हो। और इधर मार्च तक बनाना, पर अप्रैल का सेल्स दिया, मतलब कुछ ना कुछ तो होगा। पर ये है यूनिट्स, अमाउंट नहीं दिया तो ठीक है, मल्टीप्लाई कर देंगे। सेलिंग प्राइस कितना है? छह सौ। Sales are all on one month credit, सारी सेल्स क्रेडिट बेसिस पर है और वन मंथ क्रेडिट पे है, आराम से काम हो जाए। Production of goods for sales takes place one month before sales. Production कब होता है? और प्रोडक्शन में हर एक यूनिट प्रोड्यूस करने के लिए लगता है two units of raw material. Cost के एक्सपर्ट लोग हो आप लोग, ठीक है, अब समझ जाओगे, ठीक। और कॉस्ट कितना है? मटेरियल, मटेरियल है डेढ़ सौ रुपये। प्रोड्यूस कब होता है? एक महीने पहले। पेमेंट कब होता है ये नहीं बताया उसने, है ना। रॉ मटेरियल का कोई स्टॉक नहीं है सर, ये क्या बोलता है, ये ओपनिंग क्लोजिंग नहीं है। Raw material purchase are one month credit, अच्छा। हाँ, जिस मंथ में सेल्स हो रहा है वो पिछले, ठीक है, आगे आगे। Variable overhead and wages equal to hundred rupees per unit. और इनकर्ड कब होता है? ड्यूरिंग प्रोडक्शन। और पेड कब होता है? उसी मंथ में। ठीक। ओपनिंग कैश बैलेंस कितना है? पैंतीस हजार। और कब का दिया? एक जनवरी, वही चाहिए था। लॉन्ग टर्म लोन कितना दिया है? दो लाख मार्च में लेने वाले हो, है ना। और मशीन कितने का? तीन लाख रुपए। कब खरीदोगे? मार्च। पैसा जाएगा। कैश बजट बनाना है जैन फेब मार्च, बन सकता है, मुश्किल नहीं है। अच्छा, लेकिन कैश बजट इंपॉर्टेंट तो था ही नहीं, आपके लिए निकालना है करंट रेशियो। करंट रेशियो वो मैं करवाऊँगा, कैश बजट आप करोगे, मिलके काम करो। हाँ, करंट रेशियो का फॉर्मूला लिखवा दूँ, current asset divided by current liability, या याद है? याद है ना? तो सर वो भी हम ही कर लेंगे, छू भी नहीं पाओगे करंट रेशियो पर। <laughs> क्वेश्चन देखना चाहोगे तो है बोर्ड पर। देखो दो चीजें इसमें। सबसे पहले बात है रॉ मटेरियल। मेरे ख्याल से रॉ मटेरियल तो समझ में आ गया। जब यहाँ जो यूनिट्स आप बेच रहे हो उस यूनिट्स को यहाँ बनाया गया है अठारह सौ पचहत्तर, और एक यूनिट का मटेरियल कितने का आ रहा है? एक सौ पचास इंटू टू। तो वैसे तो हमने परचेस उस इस मंथ में किया, जिस मंथ में यूनिट्स बनाया गया उसी मंथ में रॉ मटेरियल का परचेस किया, लेकिन उसका पेमेंट यहाँ किया। तो आप सीधा ले सकते हो अठारह सौ पचहत्तर इंटू एक सौ पचास इंटू दो। अब बात कर रहे हैं प्रोडक्शन की, अठारह सौ पचहत्तर यूनिट्स यहाँ बनाए गए तो यहीं तो वेरिएबल ओवरहेड लग रहा होगा, और कितने के हिसाब से? सौ के हिसाब से। तो इस मंथ का जो पेमेंट है वो यहाँ हुआ है, तो ये तो हमारे काम का रहा नहीं। हमारे काम का कौन सा है? उन्नीस सौ पचास, वो यूनिट यहाँ बनाया है, तो उन्नीस सौ पचास इंटू सौ, तो यहाँ पेमेंट हो रहा है। फाइव का मतलब जैन का क्लोजिंग है three five seven five double zero, six eighty seven five hundred, nine zero two five double zero, correct. वाह।
एक बार मैं लिख दूं क्या? एक आ रहा है क्लोजिंग 357500, उसके बाद आ रहा है नेक्स्ट मंथ का 687500, और फिर आ रहा है 902500। आपको करंट रेशियो कब का निकालना है, पढ़ो अच्छे से। करंट रेशियो हर मंथ का निकालना है at the end of 3 month. तो at the end of 3 month में कैश कितना था देख चेक करो, क्लोजिंग बैलेंस आपने 9000। सर मतलब अगर कैश बजट गलत है, अगर कैश बजट गलत हो गया तो खेल खत्म हो चुका आपका, ठीक। और क्या आता है, डेटर्स बताओ, डेटर्स कितने, ये कहाँ से आया? मेरा बस ये कहना है कि अब सोचो बेटे, यहाँ, यहाँ टाइम लगा दो, मार्च के एंड में कितना पैसा कलेक्ट होना बाकी है। यहाँ कितना सेल्स हुआ, क्या ये पैसा कलेक्ट हो चुका है? ये कब होगा, पक्का ना? तो ये वाला पैसा बाकी है, ये तो डेटर्स। फिर से सोच लो, फिर से सोच, क्या ये वाला पैसा पूरा कलेक्ट हो चुका है? इधर का तो सब हो चुका है, ये वाला बाकी है ना। तो 2100 यूनिट्स इनटू कितना आ गया, 12 लाख। वाह मजा, 2100 इंटू 600 कितना, 12 लाख साठ। दो चीज तो हो गया सर। अब सबसे बड़ा टेंशन आएगा स्टॉक।
कितना यूनिट्स बनाया पर अभी बेचा नहीं, कौन सा वाला बनाया है पर बेचा नहीं? क्या ओपनिंग स्टॉक है? ओपनिंग क्लोजिंग नहीं तो ओपनिंग क्लोजिंग होता ना और दिमाग खराब हो जाता। ठीक है, अभी तो सिंपल से है। तो सर ये वाला जो अप्रैल में जो, अ, दिख रहा है, बेचा है हमने, बेचने का दिया, इसको हमने मार्च में बनाया होगा तो यही हमारे पास स्टॉक होगा। कितना यूनिट्स? बाईस सौ पचास। तो यूनिट नहीं लिख सकते हमको, तो अमाउंट लिखना पड़ेगा ना यार। बाईस सौ पचास यूनिट्स टू क्यों? ठीक, बाईस सौ पचास इंटू सौ इंटू टू होगा कि नहीं होगा? पास आपको बात समझ में आ रही है सर? बनाया है यहाँ, खरीदा नहीं है, बनाया है। और बनाने में स्टॉक का वैल्यूएशन में दोनों चीज आना चाहिए, मटेरियल भी आना चाहिए और ओवरहेड भी आना चाहिए। नौ लाख, मैंने क्या कहा था, छू भी नहीं पाओगे ना, ये सब समस्या थी। तो कितना आ गया? नौ लाख। <laughs> फिर से बता दो, कैश में किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। डेटर्स भी आ गया। प्रॉब्लम कहाँ आ रही है सर? प्रॉब्लम आ रही है कि यार स्टॉक कितना आएगा, तो मैंने कहा यार ये बाईस सौ पचास यहाँ बनाया है जो अभी बेचा नहीं है, तो बनाने में मटेरियल लग गया और बनाने में ओवरहेड्स लग गए, बात खत्म। ओवरहेड एंड वेजेस, ठीक है, पर यूनिट। और क्या बचा? बस बस, तो ये आ गया हमारा current assets T zero sixty two five hundred, ठीक है। अब बचा क्या? करंट लायबिलिटीज, और उसमें तो सिर्फ क्या है, क्रेडिटर्स। हम्म, हाँ तो बता दो कितना क्रेडिटर्स, मतलब पैसे देना बाकी है, कौन से यूनिट का पैसा देना बाकी?
रुपये, क्योंकि ये यूनिट यहाँ बनाया है तो यहीं परचेज भी किया होगा मटेरियल, वो पैसा देना बाकी, वो तो हम अप्रैल में देंगे। ठीक है सर, तो कितना आ गया? बाईस सौ पचास इंटू टू इंटू एक सौ पचास, नहीं इसमें वेरिएबल ओवर सिक्स लाख, बस करंट रेशियो निकाल लेते हैं। Three zero six two five double O divided by four point five, four point five three seven approx. चलो हम बस ठीक है। तो जो दस नंबर है ना वो इसका तो नहीं होगा मुझे, इसका होगा दस नंबर, ये तो तीन ही महीने का था। ठीक है, देख ले, ले एक, एक क्वेश्चन और बनाओगे। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी थ्री। हाँ, ये सर हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है कि बिल्कुल क्वेश्चन नंबर नाइन्टी थ्री आपके मॉड्यूल का क्वेश्चन। और ये टी वाई के टेन। बस एक बात का विशेष ध्यान रखना, और मैं भी ध्यान रखते हुए चल रहा हूँ, वो मतलब आपको ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए कि मॉड्यूल का एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है, क्योंकि नया स्कीम जब भी आता है तो मॉड्यूल से क्वेश्चन देता है, एक भी क्वेश्चन मत छोड़ो, चाहे कितना भी बड़ा क्यों, मैं पूरा कवर करते हुए चलूँ। मुझे अभी भी मालूम है मैंने कैपिटल बजटिंग के क्वेश्चन छुड़वाया हूँ। मुझे एक एक्सपोर्ट वाला वर्किंग कैपिटल का एक क्वेश्चन मैंने कहा था कि उस दिन आप लोगों का मूड नहीं था, तो मैंने कहा चलो इसको रुक के करवाता हूँ, तो वो कल कवर करेंगे वो सब। पढ़े तो बैलेंस शीट दिया है माया लिमिटेड, और बैलेंस शीट कब का दिया है? इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस। ठीक है, बाकी बहुत कुछ बता रहा है कि ब-, बोरिंग इंक्रीज करना है तो उसके, ठीक है सर ये टाइम पास हो गया। और हमें जो है कैश की ज़रूरत पड़ेगी कब? जैन, फेब एंड मार्च।
कंपनी डेटर से कैसे पैसे कलेक्ट करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है ना। Twenty percent in the month of sales, seventy percent subsequent month and ten percent second month after the sales. संभालोगे? All sales on credit basis, thank God cash sales नहीं है। अब भाई बैलेंस शीट दे रखा है यार, बैलेंस शीट ये बैलेंस शीट दिया हुआ है, पता नहीं क्यों दिया है। आगे बढ़ते हैं। Purchase of raw material are made in the month prior to the sales amounted sixty percent of sales. Purchase कितना होता है? सिक्सटी परसेंट। अगले माह जो माल बेचने वाले हो उसका पिछला माह, और जितने का सेल्स होता है उसका सिक्सटी परसेंट ही परचेस कॉस्ट आता है, ठीक है। और पेमेंट फॉर परचेस, और परचेस का पेमेंट कब होता है? In the month of after the purchase. चलो ये वाला लाइन बहुत आया है, दो तीन क्वेश्चन। लेबर कॉस्ट में इंक्लूडिंग है ओवर टाइम, फर्क नहीं पड़ता। कब कब पेमेंट हो रहा है? एक लाख पचास हजार इन जनवरी, दो लाख इन फेब और one lakh sixty thousand in March. Selling administration taxes and other cash expenses एक लाख रुपया per month. January through March, actual sales in November and December देना ही था, उसके बिना काम नहीं हो सकता। हमको कब से कब तक बनाना है? जनवरी, फेब, मार्च, यहाँ से यहाँ तक बनाना। तो हमें, हमको जो उसने एक्स्ट्रा दे रखा है इन्फॉर्मेशन, वो नवंबर दिसंबर की दे रखा है, अप्रैल की दे रखा है। ये हाँ समझ गए होगे, परचेस के लिए और सेल्स का लिए, ओके। और actual sales and projected sales दे रखा है। आपको सबसे पहले क्या बनाना है? कैश बजट, जो आप बना लोगे। और लेकिन एक दिक्कत है, आपको कैश बैलेंस कितना रखना है? पचास हजार। और अगर कम पड़ गया तो बोरोइंग कर लेना, और सर ज्यादा हो गया तो बोरोइंग को वापस कर देंगे, है ना यार। बोरो अगर कम पड़ेगा तो बोरो कर देंगे। और दूसरा क्या बनाना है? बैलेंस शीट। तो सीए लोग हो मेरे सामने, बैलेंस शीट में तो आप अकाउंटिंग के एक्सपर्ट लोग हो, बस ये वाला बैलेंस शीट देखकर छापना है। बस फर्क कहाँ पड़ेगा? इन सब में फर्क पड़ेगा, इसमें फर्क पड़ेगा। लोन फ्रॉम बैंक, बोरोइंग भी करोगे ना यार, और रिटर्न अर्निंग पे फर्क पड़ेगा, प्रॉफिट भी तो कमाओगे तीन महीने में। इस मत देखो, कैश बजट बनाओ, कैश बजट बनाइए, कैश बजट। ओपनिंग होगा ना, ये तो है पचास, बैलेंस शीट दिया है ना उसने। मैं भी सॉल्यूशन खोल के रख लूँ कि यार ठीक क्या सामने वाले बच्चों को फायदा मिल जाता है इससे, अभी इतना जल्दी जल्दी आता आंसर। अच्छा।
क्वेश्चन नंबर 93 है और टी वाई के टेन। अच्छा, ओपनिंग और क्लोजिंग क्या बताओगे आप? कुछ तो बता नहीं सकते क्योंकि पचास हजार ही है। <laughs> बोरो किया होगा जनवरी में, कितना बोरो किया? बीस हजार, दो लाख बीस हजार। मार्च में तो वापस करो ना उधार, तो दो चालीस वापस हो जाएगा। आपके पास अगर एक्सेस पैसा है तो उसको वापस करोगे। तो बीस हजार का यहाँ बोरोइंग था, दो लाख बीस हजार का यहाँ बोरोइंग था, और अगले महीने में दो लाख चालीस हजार एक्सेस है तो वापस कर देंगे। तो बताओ बोरोइंग पे फर्क पड़ा कि नहीं पड़ा? नहीं। नहीं पड़ा। चार सौ पचास का चार सौ पचास। नहीं, आप नहीं बनाओगे बैलेंस शीट। पहले में बीस हजार का बोरोइंग है, सेकंड में दो लाख का बोरोइंग है, दो लाख बीस हजार। एक्रूअल कॉन्सेप्ट क्या होता है यार? चाहे उसका पेमेंट अगले महीने कर रहे हो, लेकिन जिस मंथ परचेज किया उसी मंथ का माना जाए। काश इस बात को याद। हाँ, बैलेंस शीट में प्रॉफिट चाहिए मुझको इस तीन महीने।
सेकंड
दो लाख बीस हजार बोरोइंग आ रहा है। चलो बैलेंस शीट भी मांगा था, बैलेंस शीट भी सर ये, अ, balance sheet pro forma balance sheet होगा, आप भी जानते हो एस्टिमेशन बेसिस पे बन रहा है। सर बैलेंस शीट लिख दे तो क्या गलत है? कुछ नहीं, वो तो देखेगा भी नहीं पेपर चेक करने, तो अमाउंट देखेगा बस सीधा। सबसे पहले जिन जिन चीज़ों में चेंज नहीं हुआ है वो चीज़ें तो लिख ही ले। अच्छा, टी शेड्यूल थ्री बनाओगे तो ये क्वेश्चन फिर बीस नंबर का बन जाएगा। हाँ, जो दिया वही आपके शेड्यूल थ्री से एफएम के कोई लेना देना नहीं।
तो सर सबसे पहले देखकर ही तो लिखना है, तो net fix fix asset purchase purchase कर रहा है कि कुछ बोला है? सर रुपीज़ इन थाउजेंड में ही लिख लीजिए ना। हाँ वैसे ही कर लेता हूँ, जीरो जीरो नहीं लगा रहा हूँ। क्या स्टॉक में कुछ चेंज होगा? नहीं होगा, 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 अभी रुक जाते हैं। अकाउंट रिसीवेबल को हम डेटर्स लिख देता हूँ, जगह कम है। क्या डेटर्स में चेंज होगा? यस। आपके लिए मैं कैश लिख सकता हूँ फिफ्टी, ये मुझे मालूम है। इधर आ जाते हैं इक्विटी शेयर कैपिटल, और जो आया है हंड्रेड, क्योंकि शेयर तो इश्यू किया नहीं है। और रिटर्न अर्निंग में चेंज आएगा क्योंकि इसमें इन तीन महीने में जो प्रॉफिट कमाया वो तो ऐड हो जाएगा। प्रॉफिट कमाने के लिए पीएनएल अकाउंट तो आता है आपको, रफली बना लेंगे। और बोरोइंग में, लॉन्ग टर्म बोरोइंग में कोई चेंज है क्या? नहीं सर, करना है तो चार सौ पचास प्लस प्लस माइनस चार सौ पचास ही आएगा। ऐसे टाइम पास करना तो कर सकते, चार सौ पचास लिख रहा हूँ। अच्छा सर वो लॉन्ग टर्म नहीं आएगा, वो तो लोन फ्रॉम है। हाँ किसी में भी। अकाउंट पेबल में चेंज होगा क्या? अकाउंट पेबल में आएगा, हाँ, इसलिए उसको छोड़ दिया। लोन फ्रॉम बैंक में होना चाहिए था। वो जो मैं बोरोइंग की बात कर रहा ना, वो जो बोरोइंग है वो लॉन्ग टर्म था कि शॉर्ट टर्म? शॉर्ट टर्म ही था, वो यहाँ होना चाहिए था। अगर मैं फिर से बता रहा हूँ, अभी तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अगर फर्क पड़ता ना तो लॉन्ग टर्म पे मत करना, लोन फ्रॉम बैंक से। कितना है भाई ये? चार सौ। अदर लाइबिलिटी में कोई चेंज नहीं है कुछ। अदर लाइबिलिटी टू वन टू, और ये बैलेंस शीट का टोटल किया, खत्म का बस। <laughs> तो हिम्मत दिखाए, पहले डेटर्स में दिखाते हैं, वो ज-, थोड़ा स्पीड से हो सकता मुझे। Working note number one, debtors. Time दो या फिर सर बता ही दो ना आप। थोड़ा सा दिमाग, ऐसा कुछ है नहीं है, थोड़ा सा दिमाग चलाओगे तो बात समझ। अब यार सवाल बस इतना है कि मार्च में कितना पैसा वसूल करना बाकी रह गया। मार्च का तो पूरा रह गया, नहीं मार्च में कितना, बीस परसेंट तो मिल गया था, अस्सी परसेंट तो ये वाला बाकी है।
जनवरी का दस परसेंट।
आराम से सोचो।
फरवरी का दस परसेंट।
देखो इसका तो बीस परसेंट बाकी है, बोला एग्री। हाँ सर, बीस परसेंट मिला है तो कितना बाकी है? अस्सी परसेंट बाकी है। ठीक है सर, इसका तो अस्सी परसेंट बाकी है मार्च का। ठीक है, और इसका इस मंथ में कितना बाकी है निकाल रहा हूँ। तो फैब का बीस परसेंट तो इसी मंथ में मिल गया, और इधर कितना मिल गया? सत्तर, तो कितना बाकी है? इसका दस परसेंट बाकी है। जनवरी का यहाँ भी मिल गया कुछ, यहाँ भी मार्च में खत्म हो गया। It means पैसा कितना बाकी है? छह सौ पचास का अस्सी परसेंट और एक हजार का दस परसेंट। ठीक, इसको सीधा लिख रहा हूँ भाई, छह सौ पचास का अस्सी परसेंट और कितने का? एक हजार का दस परसेंट। सर आप एक बार चेक कर लोगे तो ज़्यादा अच्छा। छः सौ बीस, वर्किंग नोट नंबर वन, ये आ गया छः सौ बीस। रेशो में तो और ज़्यादा मजा आता है, रेशो में तो बैलेंस शीट ही बनाना हमको, रेशो को यूज कर, उसमें तो एक एक क्वेश्चन आपसे करवाऊंगा। वर्किंग नोट नंबर वन, छः सौ बीस। अभी क्या निकालने में ज़्यादा मजा आएगा? पक्का? चलो अकाउंट पेएबल नहीं, क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स तो निकाल ही सकते हैं यार, क्रेडिटर्स ज़्यादा ही चाहिए। क्रेडिटर्स कुछ बोला था जो खरीदते हैं उसको हम, अप्रैल वाला कब खरीदा होगा? साढ़े सात सौ। इसका कितना बकाया है? वाह सही है, ये बड़ा ज़्यादा। आंसर शीट आपको सप्लीमेंट्री लेते हो कि नहीं? हाँ, लोगों को डराने के लिए। कितना आया था भाई बताओगे? साढ़े सात सौ का यहाँ क्या लिख देता हूँ, फोर फिफ्टी, ये भी काम हो गया। तो फोर फिफ्टी है ना, फोर फिफ्टी की फोर ट्वेंटी, फोर फिफ्टी। तो ये आ गया सर वर्किंग नोट नंबर टू। अब दो काम बाकी है, स्टॉक निकालते हैं, बैलेंसिंग फिगर। हाँ वो वर्किंग का चेक करेगा ना, एक आध नंबर कटेगा बाकी चल जाएगा।
Working note number three stock. अब निकालो, मजा आ जाएगा कसम से। ये निकाल लिया, मैं टाइम दे रहा हूँ इसके लिए। ये थोड़ा सा मुश्किल है ना, जो मुश्किल है वो मैं नहीं करता हूँ, वो आपको बताता हूँ, अब कर रहा हूँ। हम्म, क्या निकालना हमको? स्टॉक। हम्म, सात सौ दस से थोड़ा सा कम। आंसर आ रहा है, अब निकालोगे कैसे मैं नहीं जानता। सिक्स थर्टी फाइव, अब निकालो सिक्स थर्टी फाइव, और ये आपका पूरा अकाउंटिंग ही है। आंसर आ रहा है स्टॉक का सिक्स थर्टी फाइव, पता नहीं कैसे निकलेगा। अगर मैं कहूँ ये मेरा स्टॉक अकाउंट कभी बनाया है क्या? स्टॉक एंड डेटर्स मेथड, मतलब ब्रांच तो है अब ये। हाँ भाई thank God कुछ तो है बिल्कुल, मतलब आप सीधा हाथ खड़े नहीं है सर काम। ब्रांच में एक स्टॉक एंड डेटर्स मेथड था, स्टॉक मेथड था, उसमें स्टॉक अकाउंट बनता था। चलो करके देखते ना एक बार। सर स्टॉक, और इधर क्या लिखते थे? To B D, balance B D ऐसा लिखते थे। और क्या आपके पास ओपनिंग स्टॉक है सिक्स थर्टी फाइव? नहीं, सिक्स थर्टी फाइव नहीं यार, सिक्स थर्टी फाइव तो आंसर है। ओपनिंग आपका बैलेंस शीट चेक करो। हाँ फाइव फोर्टी फाइव, ये गलत क्वेश्चन हो गया। ये ये दिख रहा फाइव फोर्टी फाइव। तो सर आपने ऐसा क्रेडिटर और डेटर्स का क्यों नहीं किया? तो क्योंकि ना उसका पैसा मिल जाता है, बीच में मिल जा रहा था, जो बच रहा था वो लास्ट का ही बच रहा था, इसलिए डेटर्स क्रेडिटर्स में काम चल गया। स्टॉक का हिसाब किताब आपको ऐसे ही करना पड़ेगा कि ओपनिंग स्टॉक, हाँ अगर ओपनिंग और क्लोजिंग, अ, का दिक्कत नहीं होता तो फिर हम शायद कुछ और कैलकुलेशन से करते। डेटर्स क्रेडिटर्स में मैं ऐसा क्यों नहीं, क्योंकि डेटर्स का पैसा पूरा सेवेंटी परसेंट थर्टी परसेंट वो उस मंथ में मिल जाता है, तो जो बचता है वो लास्ट का ही बचता है। तो ओपनिंग स्टॉक कितना था जरा बताना? पाँच सौ पैंतालीस। ठीक, इधर क्या लिखते हैं? टू परचेस, इधर क्या लिखते हैं? टू, अच्छा बाय यार, अकाउंटिंग वाला नहीं हूँ यार, बाय। ठीक, और बोलो सेल्स, तो फिर जीपी लिखना पड़ेगा। अब यार देखो आपका अकाउंटिंग चाहिए मुझको, अकाउंटिंग मैं जीपी ना लिखूं तो फिर यहाँ कुछ लिखना पड़ेगा।
क्लोजिंग स्टॉक तो नीचे आएगा यार, क्लोजिंग स्टॉक आ जाएगा। मेरा कहना है कि अच्छा सुनो, अब अकाउंटिंग थोड़ा सा बताना पड़ेगा। मैंने यहाँ कुछ लिखता हूँ और इधर क्या लिखता हूँ, जीपी। क्या हर चीज कॉस्ट पे है? यस, ये कॉस्ट पे ही होता है ना स्टॉक। क्या ये भी कॉस्ट पे होता है? यस। क्या इनमें किसी में प्रॉफिट जुड़ा होता है? यस, सेल्स में। इसलिए तो एक काम करो ना, इसको हटा दो, तो इसमें से भी प्रॉफिट हटाओ, उसको कुछ बोलना पड़ेगा ना यार। सेल्स में से प्रॉफिट हटाओ, सेल्स में से प्रॉफिट हटाओ, सीओजीएस। या फिर आप यहाँ एक्सपेंसेस लिख नहीं रहे तो यहाँ भी परचेस ही होगा। ऐसा माल, ऐसा गुड्स जिसमें से आप प्रॉफिट हटा रहे हो। थोड़ा सा मुश्किल होगा, मुझे अकाउंटिंग नहीं करवाना। मुझे बताओ परचेस कितने का हुआ इन तीन महीने में? तीन महीने में परचेस, पेमेंट।
One four four zero.
मेरा, मेरा क्वेश्चन समझना, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि पेमेंट कब हो रहा है, डजेंट मैटर, मायने नहीं है। मुझे बताओ कि इसमें, इसमें और इसमें परचेज कितने का हुआ, कैसे निकाल रहे हो?
Four six. Thousand.
ये वाला थाउजेंड छह सौ पचास सात सौ पचास है ना, लिख लूं? यस, थाउजेंड प्लस छह सौ पचास प्लस सात सौ पचास और इसका कितना परसेंट? सिक्सटी परसेंट। कितना? वन डबल वो तो कितना जा रहा है सेल्स? सेल्स बताओ तीन महीने का सेल्स, इसको मैं कॉस्ट ऑफ सेल्स लिख देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। सेल्स बताओ कितना तीन महीने का सेल्स? हाँ कितना? छः सौ, एक हजार, छः सौ पचास। अभी रुक जाना, छः सौ और छः सौ पचास और एक हजार। पर दिक्कत क्या इसमें प्रॉफिट जुड़ा है ना यार, इंटू सिक्सटी परसेंट तेरह सौ। हाँ मैं बस जो भाई देखो यूनिट में ही तो चेंज है, यूनिट्स पहले खरीद के अगले महीने बेच रहे हैं तो पर कॉस्ट तो उतना ही है। ये भी मैंने कॉस्ट पे ले लिया, ये भी कॉस्ट पे ले लिया, तो फिर तो जो आएगा, क्योंकि प्रॉफिट अब लिखने की जरूरत नहीं है, जो आएगा वो क्या जाएगा, वो आ जाएगा क्लोजिंग स्टॉक सिक्स थर्टी फाइव। वाह, <laughs> क्यों किया? सुनो, अगर मैं कहता हूँ मैं एक हज़ार यूनिट्स खरीदा, ठीक है, सौ रुपए के हिसाब से, तो यहाँ कितना हो गया भाई? एक लाख। अब इसमें से मैं चार सौ यूनिट्स बेच रहा हूँ, अब बेचूँगा ज़्यादा मैं एक सौ बीस के हिसाब से, तो बचेगा कितना? छः सौ। अब सवाल बताओ छः सौ का कितना लिखूं? छः सौ यूनिट का वैल्यू तो लिखना पड़ेगा और छः सौ इंटू सौ लिखना चाहिए। पर प्रॉब्लम है कि मुझे ये नहीं मालूम। पर एक बात बताओ, इस चार सौ में क्या प्रॉफिट है? कितने का? बीस रुपए का। तो अगर मैं यहाँ चार सौ प्रॉफिट को हटा देता हूँ, इंटू सौ लिखूं, ये भी मैंने कॉस्ट है, ये भी कॉस्ट है, दोनों को कॉस्ट कर लिया, तो बोलो यहाँ कितना आ जाएगा? चालीस हजार। तो बात अब वापस कितना बचेगा? साठ हजार। बस मैं ये कह रहा हूँ कि ये क्योंकि खर्चे है नहीं है, तो ये जो प्राइस है ना, परचेस प्राइस, वो यहाँ भी लिख देता हूँ, मेरा बात खत्म हो जाएगा। ठीक, मैंने वही काम किया है, मैंने इधर परचेस सिक्सटी परसेंट पे है ना, तो ये भी मैंने सिक्सटी परसेंट कर दिया। ओके, मजा आ गया सर। बैलेंस शीट तो मुझे मालूम है टैली हो जाएगी सब। ये वाले बच्चे हैं ना। स्टॉक कितना आया? टोटल मारो थ्री वन फोर वन, इधर भी कितना आएगा? रिटर्न अर्निंग बोलो वन फाइव टू नाइन। ठीक है, अब सवाल है one five two nine P N L account आपको बनाना, कोशिश तो करो। आधे से ज्यादा तो मैंने ट्रेडिंग अकाउंट आपका बना ही दिया हूँ। बस यहाँ जो मैंने लिखा था ना, बस समझो समझो क्या आपको क्लोजिंग स्टॉक मिल गया ना, तो ये मिल गया, ये मिल गया, यहाँ सेल्स लिखोगे, यहाँ ये लिखोगे तो क्या जाएगा? जीपी। एक बार कोशिश तो करो, आएगा। टारगेट क्या है मालूम है ना? क्वेश्चन किधर चला जाता है। वन फाइव टू नाइन निकालने की, वन फाइव पहले का, पहले का रिजर्व कितना है? पहले का रिटर्न अर्निंग वन फोर थ्री नाइन में से पंद्रह सौ, वन फाइव टू नाइन माइनस करो, नब्बे प्रॉफिट आना चाहिए। दैट्स इट. अब उसमें खर्चे भी तो है और ये जीपी आएगा, जीपी आ गया होगा ना, तो अब, अब उसमें खर्चे वर्चे सब माइनस करो जो भी एक्सपेंस होगी।
आ गया। तो पहले था रिटेन अर्निंग 1439 और प्लस क्या कर देंगे 90, 1529। ने तो दिखाया है, बाकी आप उसी को कंटिन्यू करो, मतलब एक ही तो काटना है। तो जबरदस्ती इसमें अकाउंटिंग का कॉन्सेप्ट डाल दिया। बस यहाँ क्या दिखा देना, सेल्स, सेल्स कितना है बाईस पचास, तो ये बन जाएगा आपका पी एन एल अकाउंट। यहाँ जीपी आ जाएगा, कितना है जीपी नौ सौ, नौ सौ यहाँ आ गया। और खर्च कितने हैं, एक तो सब मिलाकर बोलो, रफी तो है आठ सौ दस, सब मिलाकर तो ये आ गया नब्बे रुपये बन गया। इतना बड़ा क्वेश्चन वैसे आता नहीं है, सिर्फ कैश बजट का आता है। आठ सौ दस। सर अगर मान लो हमको नहीं आ रहा है तो क्या बैलेंसिंग फिगर, आप एक्सपर्ट हो, ठीक है। ये 95 कर चुके हैं ना हम लोग, 95 मैंने कटवाया हूँ क्या? हाँ 95 कटवाया हूँ भाई। 95 नहीं करना है, 96 भी नहीं करना है, 97 भी बहुत बड़ा क्वेश्चन था, हे भगवान खत्म ही नहीं। ओह हो गया। 98 अभी नहीं कर सकते, जे बाउमल मॉडल है, ईओक्यू वाला एक फॉर्मूले में काम हो जाए। 100 कर सकते हैं पर बहुत हिम्मत चाहिए हमें। रुक जाओ अभी थोड़ा सा। ये वाला क्वेश्चन 102 कटवाया होगा, रिपीट है, वही वाला क्वेश्चन नहीं है। हाँ वही है, बैलेंस शीट ऐसा दिया है, उल्टा करके दे दिया है। ये 50 है, ये 1439 मिल जाएगा आपको, ठीक। हाँ बस सीधा बात ऐसे थी। सर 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 सुनो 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 सुनो, एग्जाम में ऐसा बैलेंस शीट आया।
तो मान लो ऐसा आया तो क्या हमको ऐसे ही बनाना पड़ेगा? हाँ, जैसा आया है वैसा। फॉर्मेट को कैसे चेंज कर दोगे? वही क्वेश्चन है, सेम सेम खत्म हो गया। तो क्वेश्चन नंबर हंड्रेड हमारी बुक में। और क्या ये आईसीएआई का क्वेश्चन है? यस। मैं हम करेंगे कि नहीं करेंगे वो बाद में डिसाइड करेंगे। हो सकता है कि मैं आपको होमवर्क दूं, ये मिलेगा आपको टी वाई के एट। एक क्वेश्चन तो करने का बनता है, और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बन ही जाएगा, पर आपकी मदद के लिए आपके मॉड्यूल का ही क्वेश्चन है। तो यार थोड़ा बहुत तो अगर नहीं आता है समझ में तो बात दूसरी। हाँ, एक बार पढ़ लें, होमवर्क तो दूंगा पक्का, पर एक बार पढ़ लेते हैं। द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन दिया है, पब्लिशिंग कंपनी सेलिंग प्राइस दे रखा बुक का पंद्रह रुपए, मतलब यूनिट्स दिया होगा नीचे, और सारा के सारा सेल्स जो होता है वो क्रेडिट बेसिस। वेरिएबल कॉस्ट भी दिया है पाँच रुपए, लेबर दिया है चार रुपए, ओवरहेड दे रखा है दो रुपए। और सेल्स मैनेजर का अनुमान है नवंबर से अगस्त तक का उन्होंने नंबर ऑफ बुक्स दे रखा है कि कितनी कितनी बुक्स बिकेगी, मतलब नंबर ऑफ यूनिट्स हो गए। तो यार सेल्स सबका निकालना पड़ेगा। अच्छा, कस्टमर से कैसा पैसा आएगा? फोर्टी परसेंट वन मंथ में, वन मंथ मतलब नेक्स्ट मंथ, और sixty percent next to next month. Cash sales है क्या? अभी तक तो नहीं पता, अभी तक तो नहीं मालूम। The company produce the books two month before they are sold. भाई ये बनाना कब से कब तक का है? जनवरी से, ऐसा कहीं लिखा है क्या? अच्छा, तो अब क्या बोल रहा, परचेज का ध्यान से देखना। बोले जो यहाँ बेचोगे उसको नवंबर में बनाओगे, हाँ तो फिर बात खत्म। अब पेमेंट आपका वापस होगा, मतलब सर इसी का पेमेंट हो जाएगा सीधा सीधा। वेरिएबल कॉस्ट कितना है? वेरिएबल ओवरहेड, अच्छा इसका वेरिएबल ओवरहेड का कब लगेगा?
The following.
सुनो सुनो, बना यहाँ रहे हो ना, बना तो वेरिएबल ओवरहेड भी तो यहीं लगेगा। जब बना रहे हो तो पैड कब करेगा ये देख लेते। Variable overhead are paid in the month following production, मतलब जिस मंथ में प्रोडक्शन हो रहा है उसके आगे में।
मतलब जनवरी का दिसंबर में, जनवरी का नवंबर में, नवंबर का दिसंबर में, ऐसा आप ठीक है। तो मैं वही सीधा सीधा बोल रहा हूँ ना यार, ठीक है। Variable overhead are paid in the month following production. ओहो, ये बोल रहा भैया वेरिएबल ओवरहेड कितना है, दो रुपए। तो बोले सुनो ना, पच्चीस परसेंट से हम बढ़ा देंगे अप्रैल में, मतलब दो रुपए का पच्चीस परसेंट से बढ़ाऊं, कैसे बढ़ता है पता है ना, two point two, two point five. तो यहाँ दो दो से मल्टीप्लाई करना और यहाँ ढाई ढाई से मल्टीप्लाई करना, ठीक है। और seventy five percent of wages are paid in the month of, wages कब लगेगा भाई, पहले क्लियर हो जाए। वेजेस मतलब जनवरी का नवंबर में, और पेड कब करोगे, seventy five percent, seventy five percent of wages are paid in the month of production. और बचा हुआ पच्चीस परसेंट वेजेस जो है ये भी बोले बढ़ाएँगे हम लोग साढ़े बारह परसेंट। और कहाँ से, मार्च से, यहाँ से बढ़ाएँगे। वाह, क्या घर में बोर हो गए आप क्या कर... और कंपनी के पास एक बोले फ्री होल्ड प्रॉपर्टी है, उसको सेल करेंगे मई में पच्चीस हजार, और नया वाला कब खरीदेंगे मई में। डिप्रिसिएशन करंटली एक हजार पर मंथ नहीं आएगा, और लेकिन पंद्रह सौ हो जाएगा कब से, जब नई मशीन खरीदोगे तो। कुछ नहीं है। टैक्स का कितना दिया, दस हजार, कब देना है, मार्च में। कंपनी के पास अभी पैसे रखे हैं, ओहो इतना काम कर रहा है, पंद्रह सौ रुपया बस। और आपको बनाना कैश बजट जनवरी से। कैसा लगा कुछ? टाइम कंज्यूमिंग है बहुत ज़्यादा। हाँ खेल खत्म हो जाए, होमवर्क है, आराम से घर में बैठ के आराम से बनाना। मैं जानता हूँ कि आप लोग सॉल्यूशन देखोगे, मतलब बाद में तो देखोगे, तो बाद में देखना। मैं ये कह रहा हूँ कि एक बार खुद से करना, गलती होती है तो हो जाने दो, उसके बाद देख लेना। आंसर तो यह है मेरे पास, आप कहो तो कि तो मैं आंसर दिखा दूँ, जरूरत नहीं है, मैं सॉल्यूशन भेज दूँगा लास्ट में, ये कल ही चेक कर लेंगे हम लोग, कल चेक करेंगे ज़्यादा। हाँ ये मैं इस कर रहा हूँ, बस एक क्वेश्चन और होमवर्क दे देता हूँ। अच्छा ये तो कट गया है ना, हाँ मैं, मैं बुक से दे देता हूँ ना यार।
क्या है, कल लास्ट क्लास रहेगी ना Working Capital, तो एक दो क्वेश्चन तो करने का बनता है। सुनो मेरी बात समझो, हम लोगों ने 19, 91, 92, 93, 94, 95 कटवाया हूँ, 96 कटवाया हूँ, 97 कटवाया हूँ, 98 कल हो जाएगा, 99 भी कल होगा, 100 मैंने होमवर्क दे दिया, 101 कटवा दिया हूँ।
नहीं।
Thank God, तो मैंने ही बोला होगा हटा देना, कर वो रि-, सेम रिपीट हो गया था ना। 102 कट कर रिपीट हो गया। 103 बाकी है, कल 103 करेंगे। और 105 20% से 50% वेजेस, हाफ मंथ का मतलब क्या होता है? Delay in payment of wages half month का मतलब क्या कहना चाह रहा होगा? मतलब यार सपोज, सपोज, सपोज दस हजार रुपए है वेजेस और ये है जैन का है और अगला महीना है फेब, और कहा जा रहा है कि डिले करते हैं हम हाफ मंथ, मतलब 15 दिन,
टेन का आधा महीना।
मतलब हम पंद्रह पंद्रह दिन में वेजेस दे रहे हैं। तो यहाँ इस मंथ जाएगा पहले 15 दिन का और फिर अगले 15 दिन का जाएगा अगले महीने, तो बोले यहाँ कितना जाएगा 5000 और यहाँ कितना जाएगा 5000 और अगले महीने का 5000 वापस आ जाएगा।
स्टार्टिंग।
सर करवा देना प्लीज, ठीक है। तो मैं देने वाला था 105 होमवर्क, पर अब नहीं दे रहा हूँ, इसको करेंगे। हाँ जी सही सही बोला है, पर मैं करवा दूँ, क्यों जल्दबाजी करें हम लोग। तो कल हमारे 3 क्वेश्चन पेंडिंग है, 103, 105 और 106। एक क्वेश्चन करवाऊँगा तो बाकी दो क्वेश्चन ऑटोमेटिक समझ में आ जाएंगे। सुनो ना, 106 होमवर्क, 106 आराम से कर लोगे, कुछ नहीं है उसमें। 106 होमवर्क, ठीक है। यस सर, बस आज के लिए सफिशिएंट है और कल की क्लास का।